तो ठंडियाँ शुरू हो गई हैं और ठंडियों में sarson ka saag बनाना तो बनता है। एकदम टेस्टी वाला जो sarson ka saag है, एकदम ऑथेंटिक पंजाबी स्टाइल वाला जो saag है वो आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। एकदम हरे हरे sarson के पत्तों से हम बनाएंगे इसको, एकदम फ्रेश पत्तों के साथ। और यहाँ पे मैंने खाली दो हरी सब्जियाँ या फिर दो हरे पत्तों की सब्जियाँ मैंने यूज़ की है। मैंने कोई ज़्यादा तामझाम नहीं किया है, बहुत ही सिंपल रेसिपी बनाई है जो कि पंजाबी स्टाइल तो है ही और साथ में इतना स्वाद देती है ये सब्ज़ी कि आप एक बार अगर इस रेसिपी को ट्राई करके ये सब्ज़ी बनाएंगे ना तो फिर हर बार आप यही बनाएंगे। तो यहाँ पे ना मैंने खाली sarson के पत्ते यानी कि मस्टर्ड लीव्स और साथ में पालक यानी कि spinach यूज़ की है। यहाँ मैंने कोई मूली के पत्ते, कोई बथुआ, कोई मेथी, कुछ भी और कोई पत्ते वाली सब्ज़ी यूज़ नहीं की है। खाली दो पत्ते वाली सब्ज़ी से जो है मिक्स करके मैंने बहुत ही बेसिक सा और बहुत ही टेस्टी वाला एकदम मज़ेदार वाला sarson ka saag जो है वो बनाया है। तो इसको आप ज़रूर से ट्राई करना। तो इसके लिए मैंने ले लिया है sarson के पत्ते। तो यहाँ ना मैंने एक बंच जितने sarson के पत्ते ले लिए हैं। ले ली है मैंने आधा बंच जो है वो पालक ले ली है, एक प्याज, दो हरी मिर्चें ले ली है, एक टमाटर और साथ में मैंने ले लिया है लहसुन की कलियाँ और साथ में जिंजर यानी कि अदरक। तो यहाँ पे जो है हम sarson को ना पहले अच्छे से काट लेंगे। काटने के बाद हमें इसे अच्छे से धो देना है। तो यहाँ आप जब भी sarson ख़रीदें तो ध्यान रखें कि इसके जो डंठल यानी कि स्टेम होता है वो मोटा नहीं होने चाहिए, एकदम पतले पतले उसके स्टेम्स होने चाहिए। और आप जब भी sarson ख़रीदें तो ये भी ज़रूर ध्यान रखें कि फूल नहीं होने चाहिए। जब भी आप मतलब ले रहे हैं सब्ज़ी तो आप ये ज़रूर से ध्यान रखें। तब हमने इसे फाइनली चॉप कर दिया है। आप देख सकते हैं कितने ताज़े ताज़े हरे हरे पत्ते थे और ये चॉप होके तो और भी ज़्यादा सुंदर लग रहा है। अब जो है हम काट देंगे हमारी दूसरी सब्ज़ी यानी कि पालक यानी कि spinach. तो यहाँ मैंने ना एक बंच का आधा हिस्सा यानी कि आधा बंच जो है वो यूज़ किया है पालक का। उसको भी मैंने यहाँ पे ना फाइनली चॉप कर दिया है। तो यहाँ पे आ, हमें फाइनली चॉप करने के बाद ही उसको धोना है, इससे जो उसकी सारी एक्स्ट्रा जितनी भी मिट्टी रहेगी वो निकल जाएगी। तो इसको भी हमें फाइनली चॉप कर देना है। आप देख सकते हैं ये भी फाइनली चॉप हो गई है। अब हम इसे अच्छे से धो देंगे और फिर उसके बाद जो है दोनों को मिक्स करके ही धो देना है। और अब हम जो है इसको कर देंगे बॉयल। तो इसके लिए ना हम ले लेंगे एक कुकर और कुकर में हम डाल देंगे पाँच से छः कप पानी। आप चाहें तो कम पानी भी डाल सकते हैं।
फिर उसके बाद जो है ना हमें डाल देनी है यहाँ पे हमारी हरी वाली सब्जियाँ। तो यहाँ जो है हमें एकदम अच्छे से धो के सरसों और पालक जिसे हमने चॉप कर दिया था वो हमने डाल दिया है। और फिर है जो अब डाल देना है हमें इसके अंदर अदरक और लहसुन। तो यहाँ पे जो अदरक और लहसुन है ना, इसको आपको फाइनली चॉप करने की कोई ज़रूरत नहीं है, ऐसे ही आप हाथ से ही रफली चॉप कर सकते हैं, क्योंकि ना ऐसे रफली चॉप वाले का ना एक अलग ही मज़ा आता है सब्ज़ी में। तो इसके लिए यहाँ पे ना हमें डाल देना है। तो जैसे मैंने यहाँ पे दस से बारह कलियाँ ली हैं, तो उसमें से मैंने आधा जो है इसी को बॉईल करने के वक्त ही आधा आधा पार्ट यानी कि छः से सात कलियाँ अदरक लहसुन की और अदरक का मैंने आधा टुकड़ा जो है वो फाइनली चॉप करके डाल दिया है। अब हम जो है इसको ढक देंगे और ढकने से पहले हमें यहाँ पे डाल देना है नमक। तो यहाँ हमें नमक बहुत थोड़ा सा डालना है क्योंकि हरी सब्जियों में यानी कि जो उसके पत्ते होते हैं उनमें ऑलरेडी नमक होता है, इसलिए हमें ज़्यादा नमक ऐड करने की ज़रूरत नहीं होती है। बाद में हम थोड़ा बहुत डाल के जो है वो एडजस्ट कर सकते हैं। अब हम जो है लिड को क्लोज़ कर देंगे और उसके बाद जो है एक विसल तक इसको हाई फ्लेम पे पकाएंगे और फिर हमें इसे ना स्लो फ्लेम के ऊपर दस मिनट तक पकाना है। तो अब जो है हमारी जो कुकर है उसका जब तक खुलता है ये लिड यानी कि इसका जो ढक्कन खुलता है, तब तक हम जो है तैयारी कर लेते हैं हमारे तड़के की। तो इसके लिए हमने ले लिया है एक पैन, उसमें मैंने डाल दिया साथ दो से तीन बड़े चम्मच तेल, थोड़ा सा अदरक लहसुन, एक चॉप किया हुआ प्याज जिसको हमने सौटे कर दिया था, एकदम पिंक होने तक ही सौटे करना है। फिर मैंने डाल दिया था इसके अंदर कश्मीरी मिर्च, वो भी हमें एक ही डालनी है, पहले नहीं डाली है मैंने तेल में, नहीं तो वो जल जाती। फिर एक टमाटर को भी फाइनली चॉप करके हमें डाल देना है। फिर एक बड़ा चम्मच कोरिएंडर पाउडर, फिर डाल देना है आधा छोटा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और डाल देना है एक चौथाई छोटा चम्मच टर्मरिक यानी कि हल्दी का पाउडर। तो यहाँ टमाटर को हमें पहले अच्छे से कुक करना है, फिर ही हमें हमारे सारे मसाले डालने हैं। फिर हम अच्छे से मिक्स कर देंगे और हमारा और अब हमारा जो कुकर है वो खुल चुका है, यानी उसकी सीटी जो है वो निकल चुकी है। तो आप देख सकते हैं अभी भी कैसे बॉइलिंग एकदम कंडीशन में है हमारी आ, सरसों। तो अब जो है हम आ, इसको जो है कर देंगे अच्छे से आ, मैश। तो यहाँ मैं मैशर यूज़ कर रही हूँ, आप चाहें तो वो एक जो पुराने टाइप का मंदेरा होता है उसको भी आप यूज़ कर सकते हैं, जो वुडन वाला होता है ना, उसको आप यूज़ कर सकते हैं इसको अच्छे से करने के लिए मैश। तो यहाँ पे हमें यही यूज़ करना है। आप चाहे तो इसको मिक्सी में भी मिक्स कर सकते हैं, लेकिन इसको जो रेशे हैं ना वो सब्ज़ी में एक अलग ही जान दे डालते हैं। इसके लिए ना इसको मैं यही जो है मैशर यूज़ करके ये मैश कर रही हूँ। फिर यहाँ पे हमें डाल देना है मेज़ फ्लावर यानी कि मकई का आटा। तो यहाँ मैं चार बड़े चम्मच यूज़ कर रही हूँ और मैं इसको बैचेस में ही यूज़ कर रही हूँ और धीरे धीरे करके यूज़ कर रही हूँ।
ताकि ना इसके लम्ब्स ना बने। तो अब जो है हम हमारी जो ये प्योरे बना के हमने रखी है मेज़ फ्लावर डाल के, उसको हम हमारी मिक्सचर में डाल देंगे। और इसको ना इसमें थोड़ा सा पानी ना थोड़ा ज़्यादा हो गया था, तो इसके लिए ना इसको थोड़ा ज़्यादा टाइम लगेगा आ, पकने में, लेकिन ये बिल्कुल जैसा स्वाद आता है सरसों की साग का वैसा ही बिल्कुल आपको स्वाद देगा। तो यहाँ जो है अब हम इसको ढक देंगे ताकि इसका जो एक्स्ट्रा पानी है वो सूख जाए और ये एक प्रॉपर sarson ka saag वाला जो कंसिस्टेंसी होता है ना वैसा हो जाए। तो इसको हमें ढक कर कम से कम दस से पंद्रह मिनट तक जो है वो हाई फ्लेम के ऊपर ही इसको कुक करना है, यानी कि पका देना है। और फिर जो है हमारी सब्ज़ी जो है वो दस से पंद्रह मिनट के बाद इसका सारा एक्स्ट्रा पानी निकल के प्रॉपर हमारा जो साग है वो रेडी हो जाएगा। तो अब जो है हो गए दस से पंद्रह मिनट, तो हम आपको दिखा देते हैं कि इसका ढक्कन हटा के कि, कि कैसे बन गई है। तो आप देख सकते हैं एकदम थिक हो गई है, जैसे sarson ka saag होता है, एकदम परफेक्ट कंसिस्टेंसी आ गई है। तो अब हम इसमें थोड़ा सा और फ्लेवर डालने के लिए ना इसका एक अलग से तड़का बना देंगे जो हम इसके ऊपर से डालेंगे, इससे एक बहुत बढ़िया वाला फ्लेवर आ जाएगा। तो यहाँ मैंने एक तड़का पैन ले लिया है और उसके बाद जो है मैंने इसके अंदर डाल दिया है तेल। तो यहाँ पे जो है ना मैंने एक से दो बड़े चम्मच तेल ले लिया है। मैंने इसमें डाल दी है थोड़ी सी हींग। तो ये ना एक बहुत ही अच्छा फ्लेवर देती है सरसों के साग में, तो इसको आपको बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है। बहुत ही पिंच मैंने ना एसोफिडीडा या हींग डाल दी है। तेल गर्म होने के बाद ही डालना है और फटाफट से हम डाल देंगे इसके अंदर हरी मिर्च, जो कि एक मैंने स्लिट करके डाल दी है। आप चाहें तो उसमें लाल मिर्च भी डाल सकते हैं, पर मैंने ऑलरेडी डाल दी थी लाल मिर्च, तो इसलिए फिर मैंने नहीं डाली। फिर बहुत ही थोड़ा सा अदरक जो है मैंने उसका ऐसे लंबा लंबा काट के मैंने डाल दिया है। और अगर आप चाहें तो इसके टाइम इस टाइम पे लहसुन भी डाल सकते हैं, क्योंकि ऑलरेडी बहुत लहसुन मैं डाल चुकी हूँ, इसलिए मैंने खाली अदरक का तड़का ही दिया है। तो अब उस तड़के को हमें ऊपर से डाल देना है सब्ज़ी के ऊपर, यानी साग के ऊपर, और उसको कर देना है अच्छे से मिक्स। तो अब हमारी जो sarson ka saag है वो बन के रेडी हो गया है। आप देख सकते हैं कितना परफेक्ट, जैसा आपको आ, किसी भी विलेज यानी कि गांव में आ, जो ऑथेंटिक इसका टेस्ट होता है बिल्कुल वैसा ही टेस्ट करेगा ये। तो इसको आप मक्खन के साथ सर्व कर सकते हैं या फिर इसके ऊपर गर्मा गर्म घी डाल सकते हैं और साथ ही साथ इसके साथ makki ki roti इंजॉय कर सकते हैं, जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। और अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो मुझे कमेंट करके ज़रूर से बताएं और लाइक शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें और साथ ही साथ सब्सक्राइब करना भी ना भूलें।